Infranuclear lesions and supra nuclear lesions हम डिस्कस करते हैं infranuclear lesions and supra nuclear lesions. Infranuclear lesions या फिर supra nuclear लेयंस, इनमें हमारे पास फेशियल नर्व इन्वॉल्व होती है, यानी कि जब फेशियल नर्व की ब्लॉकेज होती है, लेयन होती है, तो हमारे पास infra nuclear lesions and supra nuclear lesions जो होती हैं अपेयर होती हैं। अब हम डिस्कस करते हैं infra और सुप्रा लेयंस को। Infra लेयंस को हम कॉमनली बेल्स पाल्सी भी कहते हैं और ये बहुत ही कॉमन है। तो हम देखते हैं कि बेल्स पाल्सी में क्या क्या सिम्टम्स अपेयर होते हैं। अब बेल्स पाल्सी में होता क्या है कि whole of face on same side जो होता है वो पैरालाइज्ड हो जाता है। Right side of the face है या फिर left side of the face है, वो हमारे पास जो होल साइड है ना वो पैरालाइज्ड हो जाएगी, जिसकी वजह से जो अफेक्टेड साइड होती है वो हमारे पास एसिमेट्रिकल हो जाती है, मोशनलेस हो जाती है और जो रिंकल होते हैं वो डिसअपेयर हो जाते हैं फ्रॉम हेड। और जो हमारे पास आई होती है, अफेक्टेड साइड की जो आई होती है can not enclosed, जिसकी वजह से हमारे पास इरिटेशन होती है आँख में और हमारे पास उसमें से फ्लूइड का डिस्चार्ज भी होता है। इसके अलावा जब स्माइल करता है infra nuclear लेयन का पेशेंट तो उसका जो माउथ होता है वो ड्रॉ हो जाता है टुवर्ड नॉर्मल साइड। इसके अलावा ड्यूरिंग मैस्टिकेशन हमारे पास क्या होता है, फूड जो होती है वो एक्यूमुलेट हो जाती है बिटवीन टीथ एंड चीक, क्योंकि वहाँ पे जो मसल्स होते हैं हमारे पास उनकी आर्टिकुलेशन जो होती है वो इम्पेयर होती है। इसके अलावा अगर हम supra nuclear लेयन को देखें तो इसमें हमारे पास क्या होता है, ये हेमी हेमीप्लेजिया होता है, यानी कि अगर हमारे पास जो राइट साइड है या फिर लेफ़्ट साइड है फेस की वो कम्प्लीटली पैरालाइज नहीं होती, सिर्फ जो उसका लोअर पार्ट होता है ऑफ फेस का वो हमारे पास पैरालाइज्ड होता है। हमने infra nuclear लेयन में देखा कि हमारे पास सेम साइड जो थी वो होल साइड जो थी हमारे पास पैरालाइज्ड हो रही थी, जबकि हमारे पास supra nuclear लेयन में होल साइड पैरालाइज्ड नहीं होती, जस्ट उसका लोअर पार्ट जो है पैरालाइज्ड हो जाता है। जो अपर पार्ट होता है वो स्केप कर जाता है क्योंकि उसकी बायलेटरल रिप्रेजेंटेशन होती है सेरिब्रल कॉर्टेक्स में। और हमारे पास अपर पार्ट में फ्रंटेलिस और ऑर्बिक्यूलरिस ऑक्यूलाई आ रहा होता है और वो स्केप कर जाते हैं अपनी बायलैटरल रिप्रेजेंटेशन की वजह से, जो कि होती है सेरिब्रल कॉर्टेक्स में।